Hello guys, welcome to my channel Wenzhou world और मैं wen के सिंह आपके साथ शेयर कर रही हूँ wapas mat aana, पर आप लोगों को वापस आना पड़ेगा। और बैकग्राउंड में आवाज़ आए तो माफ़ करना, मैं टेरेस पे रिकॉर्ड कर रही हूँ तो आवाज़ तो आएगा ही, बट क्या करूँ अभी मेरे पास कोई जगह नहीं है। तो चलिए मैं अब बिना किसी बकवास के कहानी स्टार्ट करती हूँ।
हमें दाचिन को दिखाया जाता है जो डेस्क पे बैठा हुआ था चुपचाप, तभी उसके डेस्क पे कोई कॉफ़ी रखता है। जब दाचिन अपनी फेस ऊपर करता है तो वहाँ पे अपनी जुहांग थी, जो जुहांग होती है स्माइल करके कहती है तुम्हारे लिए कॉफ़ी दाचिन। जो अपना दाचिन होता है कुछ रिएक्ट नहीं करता है। अपनी जुहांग जो होती है वो कहती है वैसे गुड मॉर्निंग, कैसे हो तुम? पर अपना दाचिन इस बात का भी जवाब नहीं देता है। अब जुहांग को गुस्सा आता है और अपने डेस्क पे जाके बैठ जाती है और मन में ही कहती है कितना घमंड है इस लड़के में, घमंडी कहीं का। अभी जो दाचिन होता है वो जो कॉफ़ी मग था वो उठाता है एंड सामने वाले एक डेस्क की लड़की को दे देता है। अपनी जुहांग को इतना गुस्सा आता है, वो धीरे से ही कहती है इसकी माँ की पूजा करो, इसकी माँ अगर मेरे सामने आ गई तो। ये हमें अपने Zhao Yunlan को दिखाया जाता है जो भाग रहा होता है ऑफिस के अंदर आने के लिए। अभी वो लिफ्ट पकड़ता है, फाइनली आज उसको लिफ्ट खाली मिला होता है। Zhao Yunlan लिफ्ट के अंदर जाता है एंड वो खड़ा ही रहता है, तभी लिफ्ट के अंदर कोई और भी आता है। अब ना Yunlan एकदम शांत हो जाता है क्योंकि वो ShenWei था। ShenWei एकदम चुपचाप खड़ा था। जो Yunlan होता है वो कहता है गुड मॉर्निंग ShenWei sir. जो ShenWei होता है वो धीरे से ही कहता है वेरी गुड मॉर्निंग। ये जो Yunlan होता है अचानक से खांसने लगता है। जो ShenWei होता है वो कहता है मैंने कहा था मैं तुम्हें लिफ्ट दे दूँगा, पर तुम्हें तो बारिश में भीगना था। जो अपना Yunlan होता है वो कहता है नहीं नहीं मैं एकदम ठीक हूँ, रैंडमली तो किसी भी खांसी आ सकती है ना। ShenWei अब कुछ नहीं कहता है, बट अपना जो Yunlan होता है वापस से खांसने लगता है। अपना ShenWei एक अजीब सा डिस्कसिंग सा फेस बनाता है एंड वो मुंह दूसरी तरफ करके खड़ा हो जाता है। Yunlan अपने मन में ही कहता है क्या Yunlan, कैसी हरकतें हैं तेरी। जो अपना लिफ्ट होता है पहले सिक्स फ्लोर पे रुकता है, फिर सेवन फ्लोर पे जाकर रुक जाता है। अपना जो Yunlan होता है वो उतर जाता है अब, क्योंकि सिक्स फ्लोर पे तो पहले ही ShenWei उतर गया होता है। Yunlan अपने डेस्क पे जाता है और उसको खांसी आने लगती है। दाचिन बोलता है कल बारिश में भीगे थे क्या, तुम ठीक हो? जो अपना Zhao Yunlan होता है वो कहता है हाँ थोड़ी सी सर्दी हो गई है। अपनी जो जुआंग होती है वो कहती है क्या तुम्हें सर्दी हो गई? और ये कहते ही Yunlan के हाथों को कस के पकड़ लेती है। Yunlan कहता है पर मैं ठीक हूँ, तुम इतनी फ़िक्र मत करो मेरी। जो अपनी प्यारी सी जुहांग होती है वो कहती है फ़िक्र क्यों ना करूँ, तुम कितने अच्छे दोस्त जो हो मेरे। अभी जो दाचिन है ना एक अजीब सा फेस बनाता है एंड अपना काम करने लगता है। अभी जो जुहांग होती है अपने Yunlan से ही बात करने लगती है। फिर वहाँ पे अपने लुओ और साओ भी आ जाते हैं। लुओ और साओ दोनों के दोनों बहुत ही शांत रहते हैं, बिल्कुल रिएक्ट ही नहीं कर रहे होते हैं। अभी जो लुओ थी वो अपने मन में ही कहती है, क्या हो गया है मुझे, ऐसी फीलिंग क्यों आ रही है? ये जुन भैया होते तो मैं उनसे पूछती, पर वो भी नहीं है। आखिरकार मैं क्या करूं? अभी जो अपनी वो है, फिर वो अपने सच्चे दिल से ये जुन को याद करती है। अभी वो ये जुन है, मैं ये जुन बोल रही हूँ, अब से मैं उसको ना सिर्फ जुन ही कहूँगी, आप समझ जाइएगा। अभी जैसे ही लुओ ने जुन को याद किया होता है, लुओ के दिमाग में एक वॉइस आती है जो कहती है, क्या बात है, मुझे याद कर रही हो? जो अपनी लुओ है वो कुर्सी पे एकदम सीधी खड़ी हो जाती है और मन में ही कहती है, जुन भैया मैं आपसे कनेक्ट कर पा रही हूँ। जो अपना जुन होता है वो कहता है, मेरी प्यारी बहन याद करेगी तो वो मेरे से कैसे नहीं कनेक्ट कर पाएगी। आखिरकार क्या हुआ, इतने कसमों कसमे क्यों हो तुम? अभी जो वो होती है वो कहती है, भैया मैं आपको बहुत याद कर रही हूँ, दिल में बहुत अजीब सी फीलिंग आ रही है, मैं कैसे बताऊँ उस फीलिंग के बारे में। जो जुन होता है वो कहता है, बस आज आज रुक जाओ, फिर तुम्हारा भाई तुम्हारे पास होगा। जो अपनी जुन होती है वो कह सॉरी अपनी जो लुओ होती है वो कहती है, सच्ची में? जो अपना जुन होता है वो कहता है, I promise, बस आज आज रुक जाओ। जो अपनी लुओ है ना वो स्माइल करने लगती है, अपनी साओ लुओ के फेस पे देखती है और उसको स्माइल करता हुआ देखकर उसके फेस में भी स्माइल आ जाता है। हमें लंच का सीन दिखाया जाता है। युलान जो लंच करके वापस अपने डेस्क पे जा रहा होता है, उसे जुहांग पकड़ती है और कहती है, हे आम, तुम अपना जो युलान होता है वो बोलता है, हाँ बोलो, क्या कहना चाहती हो जुहांग? जो जुहांग होती है वो कहती है, तुम तो दाचिन के बहुत अच्छे फ्रेंड हो ना, उसे कैसी लड़कियां पसंद है? अपना युलान ये सुन के हैरान हो जाता है कि जो अपनी प्यारी सी जुहांग है वो दाचिन के पसंद जानना चाहती है। वो दोनों बहुत ही लड़ते हैं। अपना जो अपना जो युलान होता है वो कहता है, सच्ची में तुम दाचिन की पसंद जानना चाहती हो? जुहांग कहती है, बस ऐसे ही जानना चाहती हूँ, मुझे यहाँ पे सारे लड़कों का पता है कि उन्हें कैसी लड़की पसंद है, वो उसका ही नहीं पता। जो अपना युलान होता है वो कहता है, उसे सिंपल सी लड़कियाँ पसंद हैं, जो कम बोले, जो अपने काम से काम रखे, हम्बल हो, सॉफ्ट दिल वाली। जैसे वो जो नई लड़की आई है लुओ, उसको देख लो, ऐसी लड़कियां दाचिन को पसंद आती है। जो जुहांग होती है वो कहती है, ओह उसे लुओ जैसी लड़की पसंद आती है। अपना जो Yunlan होता है वो कहता है हाँ तुम खुद ही देख लो, देखो अपनी जो जुहांग होती है वो अपनी फेस पीछे करती है तो देखती है कि दाचिन लुओ से बात कर रहा होता है हंस हंस के। जो अपनी जुहांग होती है बस वो ये सब देखती ही रह जाती है। अपना Yunlan कहता है वो लड़कियों से बात करता है? बिल्कुल नहीं करता ना, पर देखो वो कितना हंस हंस के लुओ से बात कर रहा है, उससे लुओ जैसी लड़कियां पसंद है। जुहान होती है वो कहती है ओके thank you, और ये कहती ही वहाँ से जाने लगती है। जुहांग मन में ही कहती है मैं अपना रूप बिल्कुल नहीं बदलूंगी, जैसी हूँ वैसी ही रहूँगी और ऐसे ही तरीके से दाचिन के बच्चे को अपने प्यार में पड़वा के रहूँगी। हम्म, ये जुहांग का वादा है, काम की देवी जुहांग का वादा है। हमें Yunlan को दिखाया जाता है जो ShenWei के कैबिन में गया था। जो ShenWei रहता है वो Yunlan को देखकर कहता है अंदर आ सकते हो। अब Yunlan अंदर आ जाता है और कहता है सर आपने बुलाया। जो ShenWei होता है वो कहता है हाँ जो न्यू गेम था उसमें मैंने एक टीम बनाने का सोचा जो उस गेम में वर्क करेगी और वो टीम तुम्हारी बनी है। जो अपना ShenWei सॉरी अपना Yunlan रहता है वो कहता है क्या मतलब? जो ShenWei रहता है वो कहता है मैंने रैंडमली लोगों के नाम पिक किए एक पर्ची पे लिख के और तुम्हारा नाम आया है। फिर बाद में जुहांग, दाचिन और लुओ और साहब का नाम आया है। तो तुम आज नाइट को मेरे घर पे आ जाना, तुम सब मेरे घर पे आ जाना, ठीक है? ये बातें बाकियों को बता दो। जो अपना Yunlan होता है वो कहता है जी सर, और ये कहते ही Yunlan वहाँ से जाने लगता है। Yunlan मन में ही स्माइल करता है और कहता है क्या आज मैं नाइट को सर के घर जाऊँगा, मैं कितना एक्साइटेड हूँ मैं बता ही नहीं सकता। अभी जो अपना Yunlan होता है अब सबको बता देता है कि घर पे आना है नाइट को, हमारी टीम बनी है और सर को नाइट में डिस्कस करना है। अब सारे के सारे हाँ कह देते हैं। वो लोग खड़े थे और Yunlan को लगता है उसे कोई पीछे से देख रहा है। Yunlan जब पीछे मुड़ता है तो उसे कोई दिखाई नहीं देता है। फिर सारे के सारे अपने डेस्क पे बैठ जाते हैं। लुओ को अचानक से अजीब सा फील होता है और वो मन में ही कहती है मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे जुन भैया आसपास है। अभी जो लुओ होती है फिर अपने आंखों को बंद करती है और कहती है नहीं नहीं वो कल आने वाले हैं तो वो अभी आ ही नहीं सकते। अभी जो अपनी लुओ होती है फिर अपने काम पे लग जाती है। अभी हमें एक पर्सन को दिखाया जाता है जो उनको चुप चुप के देख रहा था और वो हूबहू ShenWei की तरह है और ये और कोई नहीं अपना जुन है। अभी जो जुन होता है वो अपने मन में ही कहता है बहुत जल्दी मैं तुम लोगों के सामने आने वाला हूँ।
Yunlan बस मेरा वेट करना। यूजून एक टेढ़ी सी स्माइल करता है एंड वहाँ से हाथों हाथ गायब हो जाता है। हमें नाइट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे अपना Yunlan तो पहले ही ShenWei के घर आ गया होता है, पर बाकी लोग आए नहीं होते हैं और मौसम ख़राब हो रहा होता है। अचानक से बहुत ही तेज़ बारिश होना स्टार्ट हो जाता है। इतना तेज़ बारिश होने लगता है कि कोई गाड़ी भी लेके नहीं आ सकता है, उनको कुछ दिखाई ही नहीं देगा, इतने तेज़ बारिश आ रही होती है। अपना Yunlan ShenWei के पास फंस सा गया होता है। अपने ShenWei को दिखाया जाता है जो फ़ोन कट कर रहा होता है किसी का और कहता है कोई नहीं आ पाएगा, बारिश बहुत ही तेज़ है। अपना जो Yunlan रहता है वो कहता है ठीक है सर, तो हम ये मीटिंग कल कर लेंगे, मैं जाता हूँ। और ये कह के जाने वाला रहता है, बट ShenWei कहता है बारिश में कैसे जाओगे, तुम्हारे पास कार भी नहीं है और काफ़ी लोग कार से नहीं आ पा रहे, तुम पैदल अपने घर जा पाओगे? जो Yunlan होता है वो कहता है जाना तो पड़ेगा ना सर। जो ShenWei होता है वो कहता है आज रात यहीं पे रुक जाओ। जो अपना Yunlan होता है वो कहता है नहीं सर, मैं कैसे रुक सकता हूँ। ShenWei कहता है जैसे रुका जाता है, और अगर तुम्हें जाना है तो जाओ, तुम्हें पता है मैं किसी चीज़ का ज़्यादा जिद नहीं करता। अभी जो Yunlan है ये सुन के एकदम शांत हो जाता है। Yunlan सोचता है जाने का, वो बाहर जैसे ही जाता है देखता है कि अब तो बर्फ़ के गोले भी पड़ रहे हैं। Yunlan फटाफट घर के अंदर आता है और कहता है सर मैं लिविंग एरिया में ही सो जाऊंगा, शुक्रिया मुझे रोकने के लिए। जो ShenWei है अब कुछ बोलता नहीं है, अपने कमरे में चला जाता है। Yunlan अपने सोफे पे ही बैठा हुआ था, तभी ShenWei नीचे आता है और उसके हाथ में एक ब्लैंकेट था और एक तकिया था जो वो Yunlan के लिए लाया होता है। Yunlan कहता है शुक्रिया सर। जो ShenWei होता है वो कहता है खाना खा के आए थे? Yunlan कहता है हाँ सर मैं खाना खा के आया था। बट Yunlan का पेट गुड़गुड़ करने लगता है। जो ShenWei रहता है वो कहता है रुको मैं तुम्हारे लिए कुछ बनाता हूँ। जो Yunlan होता है वो कहता है नहीं सर इस, इसकी क्या ज़रूरत है। जो अपना ShenWei होता है वो कहता है हमारे यहाँ पे मानता है, जो घर पे रुकता है वो हमारा मेहमान है और मेहमानों को हम भूखे नहीं सुलाया करते। तो ठीक है। ShenWei अब ये कहते ही किचन की तरफ चला जाता है। उसका किचन ना ओपन साइड एरिया में ही था, लाइक उसका किचन ओपन किचन था। अपना ShenWei अब खाना बनाने लगता है और Yunlan बस ShenWei को देख रहा होता है, वो कुछ रिएक्ट ही नहीं कर रहा होता है। ShenWei फिर खाना बनाने के बाद Yunlan के सामने रख देता है। जो Yunlan होता है वो कहता है सर आप नहीं खाएंगे? जो ShenWei होता है वो कहता है नहीं मुझे भूख नहीं है। जो Yunlan होता है वो कहता है आपका घर है, अगर आप नहीं खाएंगे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। जो सैनवई होता है अब वहाँ पे बैठ जाता है और अपने प्लेट में थोड़ा सा खाना ले लेता है। Yunlan अब सैनवई खाना खा रहे होते हैं। सैनवई एकदम शांत था। Yunlan खाना खाता है आधा और कहता है, सर बहुत अच्छा खाना है, बहुत ही ज़्यादा, इतना डिलीशियस खाना मैंने आज तक नहीं खाया। जो अपना सैनवई होता है वो thank you नहीं बोलता है, वो बस कह देता है कि हम्म। अपना Yunlan फिर कुछ कह ही नहीं पाता है, वो एकदम शांत हो जाता है। अभी हमें लुवो को दिखाया जाता है जो मन में ही कह रही होती है, हम्म, भैया आपने बारिश क्यों मंगवाई, रेन गॉड क्यों बारिश मंगाई, भैया ने आज हमें मीटिंग के लिए बुलाया था। वो अपने भाई से कनेक्ट करने की बहुत कोशिश कर रही होती है बट वो अपने भाई से कनेक्ट कर ही नहीं पा रही होती है। और अभी जितने भी देवी देवता हैं ना वो सब इनके भाई बहन में ही आते हैं। जो लुओ कनेक्ट नहीं कर पा रही होती है तो वो एकदम शांत हो जाती है। जो साव होती है वो लुओ के लिए खाना लेके आती है और खाना रख देती है डाइनिंग टेबल पे। वो नीचे ही एक चौकी होता है ना उस पर रख के खाना खा रहे होते हैं। अब लुओ खाना खाने लगती है, जो साव होती है वो भी खाना खा रही होती है। लुओ के फेस पे हल्की सी राइस लग जाती है। जो साव होती है उस राइस को लुओ के लिप से हटाने के लिए अपने हाथ लुओ के लिप पे ले जाती है और वो जैसे कि स्वाइप करती है और लुओ उसको देखने ही लग जाती है। लुओ की ये नज़र साव के दिल में एक अलग सी खलबली मचा देते हैं। उसका दिल तेज़ तेज़ धड़कने लगता है। वो दोनों एकदम शांत होकर देख रहे होते हैं। वो दोनों एक दूसरे को ऐसे ही देख रहे होते हैं। फिर दोनों के दोनों अपने सेंस में आते हैं। जो साव होती है वो कहती है सॉरी, जो लुओ होती है वो कहती है नहीं शुक्रिया, आपने हमारे होठ पे लगी हुई चावल हटाई। अभी साव कुछ बोल ही नहीं पाती है और लुओ भी कुछ नहीं बोल पाती है। लुओ अब खाना खाने लगती है और मन में ही कहती है, जुन भैया जल्दी आओ, मेरा यहाँ पे हालत ख़राब हो रहा है। अभी हमें दाचिन को दिखाया जाता है जो अपना फेस पकड़ के बैठा हुआ था, क्योंकि दाचिन के पास जू हांग थी और वो बेचारे अभी दाचिन के घर पे थे, लाइक जू हांग दाचिन के घर पे थी। जो भी दाचिन होता है वो कहता है क्या मुसीबत है। अपनी जो जुहांग होती है वो कहती है अब ये मुसीबत है जो है, मेरी क्या गलती, मैंने सोचा कि हम दोनों साथ में चलते हैं और मैं तुम्हारे घर आ गई, मुझे क्या पता था कि इतनी तेज़ बारिश स्टार्ट हो जाएगी, तुम्हारे पास कार है ना तो थोड़ा इजी होता। जो अपना चिन्ह होता है वो कहता है इसी के चक्कर में यहाँ पे मुसीबत पड़ गई है मेरी। जो अपनी जुहांग होती है वो कहती है तो मुझे मुसीबत तो मत कहो। जो दाचिन होता है वो कहता है तो मुसीबत से कम भी नहीं हो। जो जुहांग होती है वो कहती है आखिरकार तुम्हें मेरे से तकलीफ़ क्या है, और ये कहते ही उसके टॉप पर आ जाती है, लाइक उसे पुश करती है एंड उसके पेट पे बैठ के उसके टॉप पर आ गई होती है। जो दाचिन होता है वो कहता है प्लीज़ उतरो, मुझे ऐसी हरकतें पसंद नहीं। अभी जो जुहांग होती है दाचिन का दोनों हाथ पकड़ लेती है और कहती है पर मुझे पसंद है।
आज मैं तुम्हें बताऊंगी अपनी मैजिक। और ये कहते ही दाचिन के कानों के पास जाने लगती है। दाचिन अपना मुंह हिला रहा होता है, बट जुहांग स्ट्रॉन्ग थी क्योंकि वो गॉड थी। ना उसकी शक्ति काम नहीं आ रही होती है उस पर, बट उसकी स्टेमिना तो ज़रूर काम आ रही थी। अभी जो दाचिन होता है जितने मतलब ऐसा ना कि इतनी कोशिश करता है और बहुत मुश्किल से जुहांग को नीचे करके खुद टॉप पर आके उसका हाथ को ना ग्रैब कर लेता है और कहता है सोचना भी मत मेरे साथ कुछ करने का। जो अपनी जुहांग होती है वो कहती है तुम तो मुझे करेक्टरलेस समझते ही हो ना, तो क्यों ना करेक्टरलेस हरकतें भी कर लूँ। और ये कहते ही जो उसके हाथ ग्रैब किए हुए थे वो अपनी शक्ति से हाथों को ऊपर उठाती है एंड दाचिन के गले पे ग्रैब करके कहती है क्या हुआ, दिल की धड़कनें बढ़ रही है क्या? अपना जो दाचिन होता है वो कहता है तुमसे मिलके दिल की धड़कनें बढ़ेगी नहीं मरेगी। और ये कहते ही जुहांग को पुश करके ऊपर हो जाता है। अपना जो जुहांग थी वो बैठ जाती है और कहती है तुम मेरे से इतना डरते क्यों हो, तुम्हें क्या लगता है अगर तुम मुझे किस करोगे तो तुम्हें मेरे से प्यार हो जाएगा?
जो
अपना दाचिन होता है वो कहता है प्यार नहीं उल्टी हो जाएगा और मैं उल्टी करना नहीं चाहता। जो जुहांग होती है हंसने लगती है और कहती है अपने दिल की फीलिंग छुपाने का अलग तरीका है, ये बताओ ना कि अगर तुम मुझे किस कर लोगे तो तुम्हें मेरे से प्यार हो जाएगा, मेरी आदत हो जाएगी। जो दाचिन होता है कुछ रिएक्ट नहीं कर रहा होता है, बट जुहांग बहुत बोल रही होती है। अब जुहांग अपने पाँव पे अपना दूसरा पाँव रख के हंसने लगती है और कहती है दाचिन को मेरे से प्यार हो जाएगा, और ये कह के बहुत हंस रही होती है। जुहांग ऐसे ही हंस रही होती है, तभी दाचिन उसके पास आता है, उससे दीवार पे पुश करके उसके लिप पे किस करने लगता है। जुहांग एकदम हैरान हो गई होती है। जुहांग दाचिन से अलग होना चाहती थी, वो उसके शोल्डर पे पुश कर रही होती है, बट दाचिन उसका जो नेक होता है उसे कस के पकड़ के ग्रैब करके उसे रेगुलर किस कर रहा होता है और वो बहुत ही डीप किस कर रहा होता है। वो अपने लिप का भी बहुत अच्छे से यूज़ कर रहा होता है, लाइक अपने टंग का बहुत अच्छे से यूज़ कर रहा होता है। अभी जो जुहांग होती है वो थोड़ी मेल्ट सी हो जाती है, उसकी आंखें बंद हो जाती है। दाचिन तो आंखें बंद करके किस कर ही रहा होता है। जुहांग अब दाचिन के किस में जैसे खो ही जाती है। अभी जो दाचिन होता है अचानक से जुहांग से अलग होता है और कहता है नहीं हुआ मेल्ट, अभी भी मेरा सोच तुम्हारे को लेके वही है कि तुम बहुत घटिया हो, मुझे तुमसे प्यार किया, तुमसे लगाव भी नहीं है जुहांग, समझ गई। अभी जो दाचिन होता है जुहांग को एक पिल्लो और एक ओढ़ने को दे देता है और कहता है नीचे ही सोना, मेरे बेड पे मत आना। अभी जो दाचिन है उसके कमरे में कोई सोफ़ा वोफ़ा नहीं है, सिर्फ बेड है। अभी जो दाचिन होता है वो सो जाता है। जुहांग अपने आप को ग्रैब करके बैठी हुई थी। जुहांग बिल्कुल समझ ही नहीं पा रही थी कि ये फीलिंग कैसी है उसकी।
उसको क्या हुआ, वो मेल्ट क्यों हो गई, वो रोक क्यों नहीं पाई, वो बस अपने आप को ग्रैब करके ही बैठी हुई थी। अभी हमें अपनी Yunlan का सीन दिखाया जाता है। Yunlan जो सो रहा होता है, सैन वही पानी लेने के लिए नीचे आता है तो वो अपने Yunlan को देखता है एंड देखकर वो थोड़ी देर रुक जाता है क्योंकि अब बारिश चली गई थी ना और मून की रोशनी अपने Yunlan के फेस पे आ रही होती है जो उसके चेहरे को ना बहुत ही सुंदर दिखा रही होती है। सैनवई Yunlan के फेस के करीब जाने लगता है। Yunlan का बाल जो उसके फेस पे आ रहा होता है सैनवई उसे सही करता है। सैनवई Yunlan को ही देख रहा होता है। सैनवई को एक बात याद आती है, एक आवाज़ जो कहती है, तुम कब से थे? सैनवई उसका जवाब देता है, मैं तो कब से तुम्हें ही देख रहा था। वो पर्सन कहता है, मुझे सोते हुए तुम इतनी देर से देख कैसे सकते हो? जो सैनवई रहता है वो कहता है, क्योंकि तुम सोते हुए इतने प्यारे जो लगते हो। वो दूसरा लड़का कहता है, तुम एकदम पागल हो मेरे दोस्त। अभी सैनवई की स्माइल की आवाज़ सुनाई देती है। अभी हमें करंटली वाले सैनवई को दिखाया जाता है जो ये सभी सोच रहा होता है। सैनवई फिर अपने हाथ पीछे करता है एंड बोतल लेके अपने कमरे में चला जाता है। अभी जो अपना सैनवई होता है वो पानी पीने के बाद पिल्लो को पकड़ के ऐसे लेटा हुआ रहता है। वो अपने मन में ही कहता है, मेरा ये सब सोचना भी पाप है, बहुत पाप है। अभी अपना सैनवई अपनी आंखें बंद कर लेता है। हमें Yunlan की तरफ दिखाया जाता है जो अभी भी सो रहा होता है। अचानक से Yunlan के सामने अपना जुन आता है। ये जुन, अपना जो जुन होता है वो अपने Yunlan के फेस को ही देख रहा होता है। वो अपने हाथों को अपने फेस से टिकाया हुआ था और वो बस Yunlan को ही देखा जा रहा होता है। ये जुन अब अपने हाथ को आगे करके फूंक मारता है जिससे अपना जो Yunlan था उसके बाल पूरे बिखर जाते हैं। अपना ये जुन इस्तेमाल करता है एंड वहाँ से गायब हो जाता है। ये हमें मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है और हमें दाचिन वाला सीन दिखाया जाता है। अपनी जो जुहांग होती है वो उठती है और वो बैठे-बैठे ही सो गई होती है। जुहांग उठ के इधर उधर देखती है, उसे दाचिन कहीं दिखाई नहीं देता। फिर वो वहाँ के किचन वाले साइड में जाती है तो वहाँ पे एक नोट लिखा हुआ था जिसमें लिखा था कि खाना फ्रिज में रखा है, गरम करके खा लेना। अभी जो अपनी जुहांग होती है वो फ्रिज खोलती है तो फ्रिज में सच में खाना पड़ा था। अपनी जुहांग उस खाने को गर्म करने लगती है, फिर बाद में वो उस खाने को खा लेती है बिना कॉलगेट किए। अभी जो जुहांग होती है अब अपने दाचिन के ड्रॉवर को खोलती है, लाइक कपड़े वाले सेक्शन को खोलती है एंड उसका जो ओवर साइज कपड़ा था जो उसको अच्छा लग रहा था वो ले लेती है एंड वॉशरूम में जाके नहा लेती है। जो चाबी था वो गेट के पास ही लगा था। अपनी जो जुहांग होती है गेट को नॉक कर लेती है। अभी जो जुहांग थी उसने दाचिन का ड्रेस पहना था। जुहांग स्माइल करती है एंड खुद को टेलीपोर्ट कर लेती है ऑफिस के अंदर। हमें Yunlan को दिखाया जाता है जिसे सैनवई उठा रहा होता है। सैनवई कहता है, Yunlan बट Yunlan उठ ही नहीं रहा होता है। ये Shen Wei बहुत ही प्यार से उसे उठा रहा होता है बोल बोल कर। फिर वो हाथ से भी थोड़ा हिलाता है कि Yunlan उठ जाए, बट Yunlan उठ नहीं रहा होता है, बस स्माइल कर रहा होता है। तो अपना जो Shen Wei होता है अब चिल्ला के कहता है, Yunlan सुबह हो गई है, इसलिए सोचो तुम ऑफिस लेट क्यों आते हो। अब Yunlan फटाफट उठता है और कहता है सॉरी सॉरी Shen Wei sir. जो अपना Shen Wei होता है वो कहता है फटाफट ब्रेकफास्ट बनाया, ब्रेकफास्ट खाओ, घर जाओ, नहा वहा के ऑफिस आओ। जो Yunlan होता है वो कहता है ओके सर, और ये कह के वो फटाफट उठ जाता है। अभी जो Yunlan होता है वो ब्रेकफास्ट करता है, फिर घर की तरफ चला जाता है। Shen Wei अब ऑफिस की तरफ चला जाता है। हमें अपनी लुवो को दिखाया जाता है जो कांच के पास बैठी हुई थी और उसके बाल ओपन थे। जो अपनी साव होती है वो कहती है, लुवो तुम्हारे बाल बहुत अच्छे हैं, कौन सा शैम्पू यूज़ करती हो? जो लुवो होती है वो कहती है, मैं कोई शैम्पू यूज़ नहीं करती। साव जो होती है वो कहती है, सच्ची में तुम शैम्पू यूज़ नहीं करती? लुवो कहती है, नहीं, मैं तो बस पानी से ही अपने बाल धो लेती हूँ। लुवो कहती है, तुम्हारे बाल बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, कितने लंबे हैं ना। जो लुवो होती है स्माइल करती है और कहती है, शुक्रिया। जो अपनी साव होती है वो कहती है, क्या मैं तुम्हारे बाल में हेयर स्टाइल कर सकती हूँ? मुझे हेयर स्टाइल करने का बहुत शौक़ है। जो अपनी लुवो होती है वो एकदम शांत हो जाती है। Shen Wei के, अब Shen Wei क्या साव जो होती है वो कहती है, अगर तुम्हें पसंद नहीं है तो मैं नहीं करूँगी। बट लुवो कहती है, नहीं नहीं तुम कर सकती हो। साव अब स्माइल करती है और लुवो के बाल बनाने लगती है। उसने ना एक आ, शायद आपको पता नहीं होगा, रोज़ बन बनाया होता है जो उस पर इतना ब्यूटीफुल लग रहा था और आगे से ना थोड़ी हिप्पी निकाली हुई थी। अपनी लुवो बहुत ही अच्छी लग रही होती है। साव कहती है, नज़र ना लगे तुम्हें किसी को। एंड ये कहते ही उसके ना ऐसे बलाई होती है ना, बलाई लेती है। अपनी लुवो तो बस देखती ही रह जाती है। जो साव होती है वो कहती है, आ, इंडिया में माएँ ऐसा करती है अपने बच्चों के लिए। अपनी जो लुवो होती है वो हंस के कहती है, तो क्या तुम मेरी माँ हो? अपनी जो साव होती है वो कहती है, हाँ शुगर मम्मी। और वो ऐसे ही कहती होती है। बट लुवो को तो कुछ समझ नहीं आया होता है, वो बस ऐसे देखने लग जाती है। उसका रिएक्शन ऐसा था कि उसे सच्ची में समझ नहीं आया होता है कि शुगर मम्मी का मतलब क्या है। बट लुवो मतलब साव सोचती है कि लुवो बुरा मान गई, इसलिए साव कहती है बस मजाक कर रही थी। अपनी जो लुओ होती है वो जोक को समझ तो पाई नहीं होती है और उसे अजीब सा भी नहीं दिखना होता है, इसलिए कहती है कोई बात नहीं, अब मैं भी जानती हूँ ये जोक है। अपनी जो साव होती है वो कहती है thank God, अब ऑफिस चलें। जो अपनी लुओ होती है वो कहती है जी। अभी लुओ और साव दोनों के दोनों ऑफिस जाने लगते हैं। में जुहांग को दिखाया जाता है जो दाचिन के पास जाके उसे उसके घर की की दे देती है। दाचिन ज़्यादा ध्यान नहीं देता है, बट जैसे ही वो जुहांग का ड्रेस देखता है और कहता है, हे तुमने मेरा ड्रेस पहन लिया, लोग क्या सोचेंगे। जो जुहांग होती है वो कहती है, लोग यही सोचेंगे कि हम दोनों डेट कर रहे हैं। वैसे तुमने कल मुझे किस किया था ना? जो अपना दाचिन होता है वो कहता है, फालतू की बातें मत करो, तुमने कहा था कि मुझे तुमसे प्यार हो जाएगा इसलिए मैंने किया। जो अपनी जुहांग होती है वो कहती है, प्यार तो हुआ ही ना, तभी तो मेरे लिए खाना रख के गए थे। जो अपना दाचिन होता है वो कहता है, मैं खाना किसी के लिए भी रखता, भूखा रखना मेरी आदत नहीं है। जो अपनी जुहांग होती है वो कहती है, भूखा कहाँ रहती मैं, क्या मैं अपने घर नहीं जाती? पर तुमने मेरे बारे में सोचा, कितना मानते हो मुझे। जो दाचिन होता है वो कहता है, व्हाट एवर। जो अपनी जुहांग होती है वो कहती है, ओ नाराज़ मत हो, ये ड्रेस ना मैं तुम्हें प्रेस करके दे दूँगी। जो दाचिन होता है वो कहता है, ज़रूरत नहीं है, तुम इस ड्रेस को रख लो। जो जुहांग होती है वो कहती है, हाँ मुझे इतना मानते हो कि अपना पूरा ड्रेस मुझे दे दिया, पर एक बात सुनो, मैं अपना ड्रेस तुम्हें नहीं दूंगी, घर पे मेरा ड्रेस पड़ा है। तो दाचिन होता है वो कहता है, मुझे चाहिए भी नहीं। जो जुहांग होती है वो कहती है, मैं दूंगी भी नहीं, अपना ड्रेस तो दे दूँ, बट मेरा फेवरेट बड़ा मैं वो नहीं दे सकती, पता है ब्लैक कलर का प्रीमियर बड़ा है वो, मुझे बहुत पसंद है। हम काश वो सूख जाता, मैं पहनी ही नहीं। जो दाचिन होता है वो कहता है, क्या तुमने बड़ा नहीं पहना? जो जुहांग होती है वो कहती है, नहीं वैसे उसको ना पहनने के बाद मुझे बहुत खुला खुला लगता है। जो दाचिन होता है वो कहता है, प्लीज़ मोहतरमा यहाँ से चली जाओ। जो जुहांग होती है वो कहती है, ओके कितनी नोटी बॉय हो तुम, और ये कह के अपने डेस्क पे बैठ जाती है। जुहांग स्माइल कर रही होती है और दाचिन डिस्कसिंग सा फेस बना रहा होता है। अभी ना वहाँ पे Yunlan आ जाता है, बीच में बैठता है, पहले दाचिन को गुड मॉर्निंग बोलता है, फिर जुहांग को बोलता है, देखता है कि उसने दाचिन का ड्रेस पहनना है तो वो कहता है, वाह तुमने दाचिन का ड्रेस पहना है जुहांग। तो जुहांग होती है वो कहती है, हाँ कल मैं इसके घर पे रुक गई थी, बारिश आ गया था ना इसलिए, तो सुबह आना था तो मैंने सोचा कपड़ा बदल के आऊँ, तो मैंने इसका ही कपड़ा बदल लिया, कैसे लग रही हूँ मैं? जो अपना Yunlan होता है वो कहता है, तुम तो लड़कों के कपड़े में भी बहुत अच्छी लगती हो, बहुत सुंदर हो तुम। जो दाचिन होता है वो कहता है, लड़कों के कपड़े में ही तो अच्छी लगेगी, लड़की जो नहीं है ये। जो जुहांग होती है दाचिन को घूर के देखती है और कहती है, मैं लड़की नहीं हूँ, इसका क्या मतलब है तुम्हारा? जो अपना दाचिन होता है वो कहता है, तुम समझती हो कि मैं तुम्हें क्या कहना चाहता हूँ। अभी जो जुहांग होती है दाचिन को घूरने लगती है। जो अपना Yunlan होता है वो कहता है, हे गर्ल्स एंड बॉयज़ शांत हो जाओ। अभी जो दाचिन होता है वो एकदम शांत हो जाता है और अपनी जुहांग भी शांत हो जाती है। फिर वहाँ पे अपनी साओ और लुकू भी आ जाती है, सबको गुड मॉर्निंग करके अपनी डेस्क पे बैठ जाती है। थोड़ी देर बाद अपने साव के पास अपने सेनवे का कॉल आता है। अपनी जो साव रहती है वो जी सर कह के फ़ोन रख देती है, बाकी उसे कहती है कि सेनवे सर ने बुलाया है। अब सारे के सारे मीटिंग एरिया में चले जाते हैं। सेनवई वहाँ पर खड़ा रहता है, सारे के सारे अंदर आते हैं और सेनवई को ग्रीट करके बैठ जाते हैं। जो सेनवई रहता है वो कहता है, कल की मीटिंग तो कैंसिल हो गई थी बारिश के कारण, तो चलो जो कल डिस्कस करना था मैं आज करता हूँ। मैंने बोला था कि मैं गेम बनाना चाहता हूँ, उसमें कुछ मॉडिफाई किए हैं मैंने। ये जो गेम की स्टोरी है ये मुझे तीसरे फ्लोर वाले विकी ने दी है, तो उसके लिए तालियां बजा दो क्योंकि उसने बहुत एपिक सी स्टोरी दी है। जो होते हैं सारे के सारे तालियां बजाने लगते हैं। जो अभी अपना वही होता है वो कहता है गेम प्ले कुछ ऐसा है कि हमें बदला लेना है, लाइक एक प्रेमी अपने प्रेम का बदला लेगा। कहानी दो रूप से चलेगी, एक लड़का वाली एक लड़की वाली। कहानी एकदम सेम टू सेम रहेगी, बट एक में लड़का मरेगा एक में लड़की मरेगी और हमें बदला लेना पड़ेगा अपने प्यार का। हमारे प्यार को मारा है वो एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर रहेगा और उसे मारने के लिए हमें बहुत सारे लेवल कंप्लीट करने पड़ेंगे। लेवल ऑल डिसाइडेड है, कैरेक्टर आप लोगों को डिज़ाइन करना पड़ेगा because आप कैरेक्टर डिज़ाइनर हैं, ठीक है। हमें अभी ज़्यादा तो कैरेक्टर नहीं दे सकते हैं, बट तीन लड़का तीन लड़की ज़रूर देंगे। अभी जो Yunlan होता है वो कहता है सर मैं कुछ कहना चाहता हूँ। जो अपना ShenWei होता है वो कहता है कैरेक्टर का नाम तुम ही डिसाइड करोगे। जो अपना Yunlan होता है वो कहता है सर मैं और कुछ कहना चाहता हूँ। जो ShenWei होता है वो कहता है बोलो। जो Yunlan होता है खड़ा होता है और कहता है सर आपको जैसे पता है कि आजकल का ज़माना बहुत मॉडल हो गया है, सब हमारे लिए इक्वल है, तो अगर हम स्ट्रेट कपल डाल रहे हैं तो क्यों ना हम BL और GL couple भी डालें, जिससे हमारा गेम थोड़ा और प्रमोट होगा। Because आप जानते हैं कि आजकल ये LGBT कितना चल रहा है। जो ShenWei होता है एकदम शांत हो जाता है और कहता है तुम सच्ची में चाहते हो कि हम ये डालें। जो अपना Yunlan होता है वो कहता है सर ये तो जाहिर सी बात है, प्यार तो प्यार होता है ना। हमारे आसपास बहुत से ऐसे इंसान हैं जो अपने ही जेंडर से प्यार करते हैं, उनको खुशी मिलेगी इस गेम को खेल के। एक ऐसा गेम जो वल्गर ना होते हुए भी LGBT को सपोर्ट करता है। I think so हमें वोट ही तो डालना है, एक कैरेक्टर हम लड़के का बना देंगे तो क्या जाएगा। अभी जो अपनी लुवो होती है वो साउथ से कहती है धीरे से ही, ये Yunlan क्या कह रहा है, LGBT ये क्या है। जो अपनी साव होती है वो कहती है तुम्हें नहीं पता। अपनी जो लुवो होती है वो नाम में सर हिलाती है। साव कहती है LGBT का मतलब है L यानी लेस्बियन और गे बहुत सारे हैं, मैं तुम्हें कैसे समझाऊं, बट ये समझ लो कि एक ऐसी कम्युनिटी जो खुले विचार के हैं। लुओ होती है वो कहती है ये तुमने क्या कहा लेस्बियन और गे। जो अपनी साव होती है वो कहती है लेस्बियन और गे, लेस्बियन वो होती है जो लड़की होके दूसरी लड़की से प्यार करती है। अपनी जो लुओ होती है ये सुन के एकदम स्टक हो जाती है और कहती है ऐसा भी होता है क्या। जो साव कहती है, जो साव होती है वो कहती है ऐसा क्यों नहीं होता, प्यार तो प्यार होता है ना। और गे का मतलब वो लड़का जो दूसरे लड़के से प्यार करता है। अपनी जो लुओ है वो एकदम शांत सी हो जाती है, वो कुछ नहीं कहती है। जो अपना ShenWei होता है वो कहता है ठीक है हम तुम्हारे आइडिया पे काम करेंगे, बट यहाँ पे पूछ तो लें किस किस को लगता है कि ये आइडिया अच्छा है। जो अपनी जुहांग है वो कहती है प्यार प्यार है, सबको अपने प्यार मिलने का हक होता है एंड ये हमारे और ऑडियंस को कैप्चर करेगा, हमारा गेम और बिकेगा। तो I think so Yunlan का आइडिया बेस्ट है। वैसे युलान भी बेस्ट है। जो अपना सैनवई होता है जुहांग को देखने लगता है, जुहांग अपनी नज़रें फिर नीचे कर लेती है। जो अपना दाचिन होता है वो कहता है, सर ये आइडिया मुझे अच्छा लगा। जो अपनी साव होती है वो कहती है, सर ये आइडिया मुझे भी अच्छा लगा, हमें इस पर वर्क करना चाहिए, बहुत काम करेगा। जो अपनी लुवो होती है वो कहती है, आप जैसे जानते हैं मुझे उतना नहीं पता, पर युलान को मैं जानती हूँ, ये ख़राब आइडिया नहीं देगा, तो ये आइडिया अच्छा है। जो अपना सेनवे है वो कहता है, मतलब सब चाहते हैं कि ये करें, तो ठीक है हम ये करेंगे। वैसे मैं और लोगों से भी पूछना चाहूँगा। जो अपना युलान है वो कहता है, बेझिझक पूछेगा। जो अब ऐसे ना कि केबिन से बाहर से आवाज़ आती है, सब लोगों से पूछना चाहते हो तो मेरे से तो पूछोगे ही। और मुझे ये आइडिया एकदम फाड़ू लगा। अभी जो अपनी लुआ है वो पीछे देखती है और कहती है, जुन भाई। अभी वहाँ पे अपना जुन आता है। सेनवे इसको देख के हैरान था क्योंकि सेनवे ने कभी भी जुन को किसी से इंट्रोड्यूस नहीं करवाया है। जो Yunlan रहता है उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है कि सेनवे जैसा हूबहू। जो जुहांग होती है वो भी हैरान रहती है क्योंकि जुन आता जाता नहीं है, क्योंकि वो अपने जीवन देवता है तो वो इधर उधर ज़्यादा नहीं करता है और इसके पापा भी उसे बाहर जाने देते नहीं हैं। लाइक सबको तो बोलते हैं कि पृथ्वी में जाओ, ये करो वो करो, बट जुन को कभी भी परमिशन नहीं मिला है इतना। लाइक जुन को प्यार बहुत मिलता है क्योंकि जीवन देवता है और जीवन देवता को सब मानते हैं क्योंकि जीवन किसे नहीं चाहिए, बट उसको आने जाने का परमिशन उतना नहीं मिलता है। बट आज वो आया है ये देखकर अपनी जुहांग एकदम हैरान थी और वो ओपनली आया है। अपना जो दाचिन होता है वो भी हैरान रहता है, सारे के सारे हैरान हो गए होते हैं जो जुन को जानता नहीं है। सेनवई भी एकदम हैरान था। जो अपना जुन रहता है सेनवई के गर्दन पे हाथ रख के कहता है, क्या हुआ भाई, इतने उदास क्यों हो आप? जो अपना सेनवई होता है वो कुछ नहीं कह पाता है। जो अपना जुन होता है वो कहता है, आहा आप सब हैरान होंगे ना कि मैं कौन हूँ, मैं सेनवई का बड़ा भाई हूँ, मेरा नाम है ये जुन, आप प्यार से मुझे जुन कह सकते हो। और अब से मैं भी अपने छोटे भाई के साथ इस ऑफिस को संभालूंगा और ये गेम को संभालूंगा। अपना जो सेनवई होता है वो जुन को देख रहा होता है, जुन भी सेनवई को देख रहा होता है। जो जुन होता है वो कहता है, ठीक है वैसे यहाँ पे सबसे अच्छा कलीग कौन सा है? जो अपना सेनवई होता है वो कहता है, क्या तुम मेरे से पूछ रहे हो? जो जुन होता है वो कहता है, तो यहाँ पे कोई और खड़ा है क्या मेरे पास? बताओ मेरे छोटे भाई, यहाँ पे सबसे अच्छा कलीग कौन है? जो अपना सेनवई होता है वो ऐसे देखने लगता है। जुहांग मन में ही कहती है, काश आज तो नाम ले ले। बट जो अपना सेनवई होता है वो कहता है, साओ साओ यहाँ की सबसे अच्छी कलीग है। जो साओ होती है वो अब उठ जाती है। जो अपना जुन होता है वो कहता है, साओ तुम्हारा पूरा नाम क्या है? जो साओ होती है वो कहती है, सर मेरा नाम धूपू शाओ है। जो अपना जुन होता है वो कहता है, तो धूपू शाओ पार्टी का इंतज़ाम करो, पैसा मैं तुम्हें दे दूँगा, ठीक है। अभी जो साओ होती है वो कहती है, ओके सर। जुन होता है वो कहता है, अब तुम सब जा सकते हो। अब सारे के सारे जाने लगते हैं, बट जो अपना जुन होता है वो कहता है, Yunlan जाओ Yunlan. अभी जो Yunlan होता है वो रुकता है और कहता है, जी सर। अपना जो जुन होता है अब Yunlan के पास जाने लगता है। सेनवई बस अपने जुन को ही देख रहा होता है। जो जुन होता है सेनवई अपने Yunlan के आगे हाथ करता है और कहता है, हाथ नहीं मिलाओगे? जो अपना Yunlan होता है अब हाथ मिलाता है। जो अपना जुन होता है वो कहता है, बहुत सुंदर हो तुम, ऐसा लगता है रूप की देवी ने तुम्हें संवारा है। हाय, मैं तो अपना दिल हार बैठा तुम्हें देखकर। अभी जो सेनवई होता है ऐसे ही घूरने लगता है जुन को। जो जुन होता है वो सेनवई की तरफ हल्का सा देखता है, केवल सी स्माइल करके अपने Yunlan को गले लगा लेता है। Yunlan एकदम हैरान था। अभी जो जुन होता है Yunlan से अलग होता है और कहता है, मैं पार्टी में तुम्हारा वेट करूँगा, स्पेशली तुम्हारा, ओके। जो अभी Yunlan होता है वो कुछ नहीं कह पाता है। जो जुन होता है अब डेस्क पे जाके बैठ जाता है और Yunlan भी चला जाता है। अपना जो सेनवई होता है वो कहता है, ये क्या हरकत है बड़े भाई, आपने ये क्या किया? जो अपना जुन होता है वो कहता है, मैंने क्या किया? अपना जो सेनवई होता है वो कहता है, आपने बताया क्यों नहीं कि आप आने वाले हैं? जो जुन होता है वो कहता है, बताना ज़रूरी है क्या? मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ, तमीज़ करो, तुम्हारा बड़ा भी हूँ और तुमसे ओहदे में भी बड़ा हूँ। जो अपना सेनवई होता है वो कहता है, हाँ आप मेरे से ओहदे में बड़े हैं और आप बड़े भी हैं, पर आप ऐसे ही आ गए, सब ये क्या था मुझे समझ नहीं आ रहा, पापा ने आपको भेजा कैसे? जो अपना जुन होता है वो कहता है, मैं इतना मेहनती इंसान हूँ, सारे मुझे इतना पूछते हैं, पापा को मेरी एक बात तो माननी थी, वैसे भी मैंने सालों से कुछ नहीं मांगा, एक चीज़ मांगा कि मुझे अपने प्यारे से भाई के साथ रहना है। अभी जो जुन होता है सनवे को हक कर लेता है। जो सनवे होता है वो कहता है, ठीक है, बट Yunlan को गले लगाना ये क्या था? जुन होता है वो कहता है, क्या क्या था, Yunlan मुझे अच्छा लगता है। जो सनवे होता है एकदम शांत होता है और कहता है, भाई। जो जुन होता है वो कहता है, हाँ हाँ मैं जानता हूँ, जो Yunlan है तुम्हारे प्रेमी के शकल जैसा है, बट वो तुम्हारा प्रेमी नहीं है, तुमने उसकी सातों ज़िंदगी ले ली थी, तुम्हें पता है ना। तो वैसे भी मैं काफ़ी दिनों से तुम्हें देख रहा हूँ, तुम उसे भाव ही नहीं देते, मुझे अच्छा लगने लगा। अगर वो मेरा हो भी गया तो तुम्हें क्या टेंशन है, तुम्हें तो वो पसंद नहीं है, क्या वो तुम्हें पसंद है? अभी जो जुन होता है अपनी आंखें बड़े कर लेता है। जो अपना Yunlan रह सॉरी सेनवई रहता है वो कहता है, नहीं वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। जो अपना जुन रहता है वो कहता है मुझे पता है कि वो तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं है, तभी सोचा मैंने कि मैं उसे अप्रोच करूं क्योंकि वो मुझे बहुत पसंद है। जो ShenWei होता है वो थोड़ा सा अजीब सा फील करता है, बट वो कहता है पर वो मुझे पसंद करता है, मैंने सुना है उसके मन की बात। जो अपना जुन होता है वो कहता है पर तुम तो उसे पसंद नहीं करते ना, एक तरफा प्यार कब तक चलता रहेगा यार, मैं उसके साथ हूँ तो आपको क्या तकलीफ़ हो रही है। वैसे आप कभी उसको एक्सेप्ट करोगे नहीं क्योंकि उसका शकल आपके प्रेमी जैसा है, है ना, आप तो उस चीज़ को भूल ही नहीं सकते, तो क्या आप अपने भाई का घर बसते हुए देख नहीं सकते? अभी जो अपना ShenWei होता है एकदम शांत हो जाता है और थोड़ा सा पीछे हो जाता है और जुन से अपनी फेस हटा लेता है। जुन अब टेबल से उतरता है, ShenWei के पास जाके कहता है भाई मैं जानता हूँ कि आप उसे कभी एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे और इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है उसके साथों ज़िंदगी अपने हाथों से ख़त्म करते हुए। आपको बिल्कुल तरस नहीं आता, मुझे पता है आप उससे कभी प्यार नहीं कर पाएंगे। ShenWei ना कुछ नहीं कह रहा होता है। जो जुन होता है वो कहता है मैं जानता हूँ जिस कदर उसने आपको धोखा दिया था उसके बाद दिल में जगह आना बहुत मुश्किल है, और मैं आपको गलत भी नहीं कह रहा भाई, आप जब एकदम अकेले थे तब उसने आपका साथ दिया और आपको छोड़ दिया, बुरा तो आपको लगा ही होगा, मैं जानता हूँ। तुम बचपन में सबसे दूर जाते रहते थे, सब मुझे प्यार करते थे, इसलिए तुम्हें बुरा भी तो लगता था ना। मैं क्या ही कहूँ, तुम्हारा दर्द मैं तो समझ भी नहीं सकता, मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है तुम्हारे लिए। बचपन से जानते थे उसे, इकलौता दोस्त था तुम्हारा और उसने ही धोखा दिया, क्या बोलूँ मैं अब तुम्हें। अभी जो अपना ShenWei होता है यही सब याद कर रहा होता है। अब कहानी फ्लैशबैक में जाती है। जब ShenWei छोटा था तब वो भी देवी देवताओं में से शामिल था, बाकी सब लाइक उसको ही नेक्स्ट मौत का देवता बनना था, बट सब ना जुन को ज़्यादा प्यार करते थे क्योंकि जुन अपने शक्तियों को ना बहुत अच्छे से काबू कर लेता है। अपना जो ShenWei है वो सबसे दूर दूर रहता है क्योंकि सब जुन के पास ज़्यादा जाते हैं, उससे कोई बात भी नहीं करता। और इस पॉइंट में जूहांग और लुओ जन्म नहीं लिए थे।
अभी जो ShenWei है अकेला ही था, वो अब जंगल में जाता है एंड एक खरगोश को देखता है। ShenWei को वो खरगोश बहुत अच्छा लगता है। ShenWei उसके पास जाता है, उसको छूता है तो वो खरगोश ना मर जाता है। अपना ShenWei एकदम घबरा जाता है क्योंकि ShenWei ने उसकी जीवन शक्ति ले ली होती है। अपना ShenWei एकदम डर सा जाता है, उसके हाथ कांपने लगते हैं। तभी वहाँ पे ShenWei के पापा आते हैं और कहते हैं ShenWei तुम अपनी शक्ति अभी तक यूज़ नहीं कर सकते, तो तुम्हें किसी को भी छूना नहीं चाहिए, जानवरों का भी जीवन जीवन होता है। जो ShenWei होता है डर के कहता है सॉरी पापा, मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं अपनी शक्तियों को काबू नहीं कर पाता। जो अपना
सेनवई के पापा होते हैं, जिससे हम, जिससे मैं मिस्टर शैन कहूँगी। मिस्टर शैन कहते हैं, कोई बात नहीं, पर तुम्हें जल्दी शक्ति सीख लेनी चाहिए। तुम्हारा बड़ा भाई जुन अभी से अपने शक्तियों को कंट्रोल करना जानता है। अगले मौत के देवता बनने वाले हो। ये मौत के देवता तुम्हें चूज़ किया है अगले मौत के देवता के लिए, तो अपने शक्तियों का काबू किया करो और दूसरे जानवरों को ऐसे भी मत छुआ करो। जो अपना सैनवई होता है वो कहता है, माफ़ कीजिएगा। सैन कहते हैं, अपने हाथ में जादुई कपड़ा बांधा करो ताकि तुम्हारी शक्ति किसी और पे असर ना करे। जो अपना सैनवई होता है वो कहता है, जी। अब हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है। सैनवई के हाथों में ना जादुई कपड़ा बांधा हुआ था, जिस वजह से जो अपने सैनवई की शक्ति है वो काम नहीं करेगी। अपना जो सैनवई है अब वो जादुई कपड़ा पहन के चल रहा होता है, उसके हाथ में ना पसीने बहुत हो गए होते हैं क्योंकि वो जादुई कपड़ा बहुत टाइट था अपना सैनवई, बट फिर भी ऐसे ही चल रहा होता है। अब सैनवई का ना पाँव एक पत्थर पे आकर लग जाता है और सैनवई गिर जाता है और आगे ना पानी था, वो सीधा पानी के अंदर गिरता है। वही खांस रहा होता है और बचाने के लिए मदद मांग रहा होता है। और अभी सैनवई ने ना अपने जो आँख होता है ना उस पर पट्टी बांधी होती है, लाइक आँख पे कवर होता है वो बांधा होता है, और उसने पूरा ब्लैक ड्रेस पहना होता है और उसका लुक पूरा लड़की जैसा था। अभी सैनवई मदद मांग ही रहा होता है, तभी अचानक से कोई अपना हाथ उस पानी के अंदर डालता है। सैनवई उस हाथ को पकड़ लेता है। वो पर्सन सैनवई को उठाता है। सैनवई कहता है, शुक्रिया, शुक्रिया मेरी जान बचाने के लिए। सैनवई जब देखता है तो उसके सामने एक उसी के एज का लड़का था। वो लड़का कहता है, शुक्रिया की क्या बात है, एक योद्धा का फ़र्ज होता है दूसरों का जान बचाना। वो जो लड़का रहता है वो कहता है, वैसे तुम कौन हो? अपना जो सैनवई होता है वो कुछ नहीं कह रहा होता है। वो लड़का कहता है, मेरा नाम कुल्लान है। जो सैनवई होता है वो एकदम चुप था। और ये जो कुल्लान है ना अपने युल्लान की तरह लगता है। जो कुल्लान होता है वो कहता है, आ, क्या तुम गूंगे हो? सैनवई अभी भी कुछ नहीं कह रहा होता है, बट पीछे से आवाज़ आती है जो कहती है, कुल्लान जल्दी आओ, हमारा शिकार हो चुका है। जो कुल्लान होता है वो उठता है और कहता है, पापा बुला रहे हैं, माफ़ करना, तुमसे मिलकर अच्छा लगा, मैं तुमसे फिर मिलना चाहूँगा। गूंगे लड़के। और ये कहते ही कुल्लान वहाँ से चला जाता है। सैनवई तो बस कुल्लान को देखता ही रह जाता है। अभी जो सैनवई है अब खड़ा हो जाता है और सोचता है कि वो वापस कैसे अपने जगह पे जाए। जो सैनवई होता है अब पानी की तरफ देखता है एंड पानी में छलांग लगा लेता है। वो फिर पानी से उठता है तो वो अपने जगह पे आ गया होता है। लाइक ये जो पानी वाला जगह है वो एक पोर्टल की तरह है। सैनवई अब आगे जाने लगता है। सैनवई एकदम भीगा हुआ था। वही ऐसे ही चल रहा होता है और वो धीरे से ही कहता है, कुल्लान। अभी ये कहानी यहीं पे ख़त्म होती है। आई होप आपको ये पार्ट अच्छा लगा हो। नेक्स्ट पार्ट जो होगा वो फ्लैशबैक से ही स्टार्ट होगा। और आपको क्या लगता है अपना जो जुन है वो क्या कांड करने वाला है? जो भी कांड करने वाला आपको जो लगता है ना कमेंट में बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट में लवली वीला लिखना मत भूलिएगा। और हम मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए bye bye, see and take care, thanks for watching lovely Weilan.